आज का फर्स्ट प्रश्न है कि इनमें से कौन अपने देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान है, यानी कहने का अर्थ है यानी कि भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है। तो आपको बताना है कौन सा है। Bandipur national park, Jim Corbett national park, Kanha national park और डी है इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पुराना जो है वह जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। और इसका पुराना नाम जो होता है वह हेली नेशनल पार्क है, इसका पुराना नाम है। और अभी जो न्यू इसका नाम दिया गया है, जिम कॉर्बेट का न्यू नाम जो अभी आया है वह रामगंगा नेशनल पार्क अभी के समय हो गया है 2021 में। और बांदीपुर नेशनल पार्क जो है यह कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक। और जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है ये उत्तराखंड में स्थित है। और बात करें कान्हा नेशनल पार्क की तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है, एमपी में, मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा। यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है, इसका अगर पीडीएफ चाहते हैं तो Telegram ग्रुप से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में ही। और डाउनलोड करने के बाद इसका प्रैक्टिस जरूर करते रहिएगा, क्योंकि practice is the key of success. आप डेली जरूर प्रैक्टिस करते रहिएगा। और ये जो प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन विलुप्त स्पीसीज है, एक्सोरा, निपेंथिस, टिकोमा और डी है इनमें से सभी। तो पूछा है कि विलुप्त स्पीसीज कौन सा है, तो वह होता है नि-, निपेंथिस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि विश्व में कुल कितने जैव विविधता हॉट स्पॉट है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये पहले से मालूम होगा, तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे दिए होंगे। पाँच, पंद्रह, नौ और चौंतीस। तो विश्व में पूछा है विश्व में कुल कितने जैव विविधता हॉट स्पॉट है, तो वह है चौंतीस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। अब की बार पिता की फिक्र को फक्र में बदलना ही है। अगली बार 450 प्लस से हम टारगेट रखते हैं, आप लोगों से उम्मीद करते हैं आप इतना ला सकते हैं। तो बस आप मेहनत सही तरीके से कीजिएगा दोस्तों। और फोर्थ नंबर प्रश्न है कि स्वस्थानीय संरक्षण का उदाहरण है वनस्पति उद्यान, जंतु उद्यान, जीव सफारी और डी है इनमें से सभी। तो स्वस्थानीय संरक्षण का जो उदाहरण होता है दोस्तों वह होता है वनस्पति उद्यान भी होता है, जंतु उद्यान भी होता है, जीव सफारी भी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही आंसर हो जाएगा।
संघर्ष तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि अब की बार माता-पिता का नाम भी रोशन करना है। और ये जो प्रश्न है कि इनमें से विलुप्त हो गए हैं डोडो, लाल पांडा, एस्ट-, स्टीलर्स सीकाऊ और डी है इनमें से सभी। तो विलुप्त हो गए हैं इनमें से सभी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। डोडो पक्षी भी विलुप्त हो गया है, लाल पांडा भी हो गया है और स्टीलर्स सी काऊ भी हो गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही आंसर हो जाएगा। और विलुप्त हो रहे प्राणियों की जो सूची को नोट किया जाता है वह रेड डाटा बुक में इसका सूची नोट किया जाता है। और, और जो संस्था जारी करता है वह आई, आई यू सी एन संस्था जारी करता है रेड डाटा बुक को, याद रखिएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? लखीमपुर खीरी में, मथुरा में, नैनीताल में और काशी में। यहाँ पे जगह का नाम पूछा है। अगर राज्य पूछता तो राज्य यूपी हो जाता, यानी कि उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर हो जाता। लेकिन उत्तर प्रदेश में भी कहाँ है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान यह लखीमपुर खीरी में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका 100% राइट आंसर हो जाएगा। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान अगर राज्य में पूछता तो उत्तर प्रदेश इसका सही आंसर हो जाता। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। और ये जो प्रश्न है कि चिपको आंदोलन चलाया गया मध्य प्रदेश में, उत्तराखंड में, हरियाणा में या दिल्ली में? तो चिपको आंदोलन आपको ये मालूम होगा प्रश्न कि चिपको आंदोलन कहाँ चलाया गया था, तो यह उत्तराखंड में चलाया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। और किसके नेतृत्व में पूछेगा तो सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में चिपको आंदोलन चलाया गया था। और इनका जो सुंदरलाल बहुगुणा का जो मृत्यु हुआ था हाल ही में 2021 में ही इनका मृत्यु हुआ है, याद रखिएगा। सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में चिपको आंदोलन हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और हम बताए थे कि लाल आंकड़ों यानी कि रेड डाटा बुक की पुस्तक प्रकाशित किया I U C N, N double E R I, N W A I, C I T E S. तो लाल आंकड़ों की पुस्तक यानी रेड डाटा बुक जो प्रकाशित किया जाता है वह आई यू सी एन संस्था के द्वारा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये जो प्रश्न है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि गेंडा अभ्यारण्य किस राज्य में अवस्थित है? तो गेंडा अभ्यारण्य यह असम में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही आंसर हो जाएगा।
और बात करें पश्चिम बंगाल में, तो पश्चिम बंगाल में जो स्थित है सुंदरवन नेशनल पार्क है और जलदापारा नेशनल पार्क पश्चिम बंगाल में स्थित है। और उत्तर प्रदेश में जानते ही हैं दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है और बिहार में वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है। तो गेंडा अभ्यारण्य यह असम में स्थित है। असम में और भी दो तीन सुंदरवन है, सॉरी और भी अभ्यारण्य है जो कि काजीरंगा अभ्यारण्य और मानस और नामेरी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ये भी महत्वपूर्ण सवाल था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि किसी ट्रॉपिकल प्रदेश में जैव विविधता में गिरावट का मुख्य कारण क्या होता है? उसकी शहरीकरण, प्रदूषण, डिफोरेस्टेशन और मृदा क्षरण। तो किसी ट्रॉपिकल प्रदेश में जैव विविधता में गिरावट का मुख्य जो कारण होता है दोस्तों वह होता है डिफोरेस्टेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ रहा होगा। अगर इस, इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आप Telegram ग्रुप से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ डाउनलोड जरूर कीजिएगा और प्रैक्टिस करते रहिएगा। और ग्यारह नंबर प्रश्न है कि पूरे भौगोलिक क्षेत्र में विविधता का वास स्थल होता है। गामा विविधता, बीटा विविधता, ओमेगा विविधता और डेल्टा विविधता। तो पूरे भौगोलिक क्षेत्र में विविधता का वास स्थल जो है वह है गामा विविधता, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही आंसर हो जाएगा। और एक फिजिक्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे अधिक भेदन क्षमता किसकी होती है, तो गामा किरण की भेदन क्षमता होती है। याद रखिएगा, यानी कि इसका, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और एक मोटिवेशनल कोट है कि ना, ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। अगर आपकी जुनून हो इसे पाने की, यानी कि आपका चाह होता है कि आप चार सौ प्लस लाएंगे तो आपकी जुनून ही आपकी मोटिवेशन बनता है। अब ये नहीं कि आप दो तीन चार से अधिक वीडियो देखते हैं तो बस उतना ही देर के लिए मोटिवेट होते हैं, लेकिन अपने आप में ही मोटिवेट रहना चाहिए, तो इससे आप मोटिवेट होंगे। और एक जगह ज़रूर लिख कर चिपका दीजिएगा कि हमको इतना देर पढ़ना है और इतना मार्क्स भी लाना है, तो आप और कर सकते हैं। और बारह नंबर प्रश्न है कि क्षेत्रीय विविधता को कहते हैं अल्फा विविधता, बीटा विविधता, गामा विविधता और डी है जैविक विविधता। तो क्षेत्रीय विविधता को जो कहा जाता है दोस्तों वह कहा जाता है अल्फा विविधता, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही आंसर हो जाएगा। इस बात को जरूर ध्यान में रखिएगा जो हम पहले बोले थे कि आप में ही मोटिवेशन है।
वीडियो देखने के बाद किसी भी चैनल से आप वीडियो देखते हैं तो बस एक से दो दिन ही आपके मन के ऊपर जुनून रहेगा। अगर वो चीज़ अगर आप लिख कर टांग देते हैं कि हमको ये करना है और इतना देर इस सब्जेक्ट को पढ़ते हैं तो इतना मार्क्स लाएंगे, तो ये आप कर सकते हैं। और ये जो प्रश्न है कि आनुवंशिकी, आनुवंशिकीय अभियांत्रिकी में प्रयुक्त आणविक कैंची है DNA ligase, DNA polymerase, helicase पिया और री रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस। तो पूछा गया है प्रश्न कि अनुवंश, आनुवंशिकीय अभियांत्रिकी में प्रयुक्त आणविक कैंची जो होता है वह रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस के रूप में होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो आइए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। और इसका जो प्रश्न है कि पौधों में आनुवंशिकीय अभियांत्रिकी के लिए किसका बहुतायत में प्रयोग होता है, यानी कि किसका बहुत अधिक प्रयोग होता है। Agrobacterium tumefaciens, Xanthomonas citri, Bacillus coagulans, Clostridium septicum. तो पौधों में अनु-, आनुवंशिकीय अभियांत्रिकी के लिए जो बहुत अधिक प्रयोग होता है वह है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमोफेशियंस, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। बायोलॉजी में आप खासकर इंग्लिश पर जरूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बायोलॉजी में बहुत से ऐसे शब्द हैं जो इंग्लिश में ही लिखा रहता है। जैसे ये देख सकते हैं एग्रोबैक्टीरियम, ये इंग्लिश शब्द है, लेकिन हम लोगों को ट्रांसलेट करके हिंदी में दिया गया है ताकि हम लोग आसानी से इसे पढ़ भी सकते हैं। नेक्स्ट ना प्रश्न है कि वीर्य को हिमीकृत किया जा, जाता है तो तरल नाइट्रोजन में रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर कहने का अर्थ है फ्रिज में और बर्फ में। तो वीर्य को बर्फ में तो किया नहीं जा सकता है और रेफ्रिजरेटर में भी नहीं किया जा सकता है, तो तरल नाइट्रोजन में इसका हिमीकृत किया जा सकता है। उम्मीद करते हैं आपको ये प्रश्न पहले से मालूम थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। तो आइए सोलहवां प्रश्न को देख लेते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि प्रोटोप्लास्ट कल्चर का फ्यूजोजेन क्या है। तरल nitrogen, PEG, peg, lactic acid और डी है इनमें से सभी। उम्मीद करते हैं आपको ये प्रश्न मालूम होंगे। तो प्रो-, आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि आज 20 प्रश्न होने वाले हैं, 20 प्रश्नों में से कितने प्रश्न आप पहले से जानते थे दोस्तों। और ये जो प्रश्न है कि प्रोटोप्लास्ट कल्चर का फ्यूजोजेन क्या है, तो इसका राइट आंसर होता है पीईजी, पेग। ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो आइए सत्रहवां प्रश्न को देख लेते हैं। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि प्राथमिक प्रथम ट्रांसजेनिक फसल कौन सा है? रुई, मटर, मटर, तंबाकू और फ्लैक्स। तो प्रथम ट्रांसजेनिक फसल के रूप में तंबाकू होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें जो खतरनाक जो औषधि होता है वह निकोटीन होता है, याद रखिएगा। और ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में कौन सा ट्रांसजेनिक पौधा नहीं है? ट्रांसजेनिक पौधा कौन सा नहीं है पूछा है। सोयाबीन, मक्का राम, गोल्डन राइस और डी है खीरा। तो पूछा है ट्रांसजेनिक पौधा के रूप में कौन सा नहीं है, तो उम्मीद करते हैं आपको ये मालूम होगा। तो हम राइट आंसर बताना चाहते हैं तो खीरा इसका सही आंसर हो जाएगा। और पूछता है, एक प्रश्न पूछता है कि गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो विटामिन ए इसका राइट आंसर हो जाता है गोल्डन राइस में। लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और ज़रूर शेयर कीजिएगा। और पूछा गया है ट्रांसजेनिक जानवर का उदाहरण है गाय, चूहा, सुअर और डी है इनमें से सभी। तो ट्रांसजेनिक जानवर का जो उदाहरण होता है गाय भी होता है, चूहा भी होता है और सुअर भी होता है। तो डी के साथ इसका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ गया होगा, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। और आइए आज का अंतिम प्रश्न को देख लेते हैं और इसका आंसर आप टाइप कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और प्रश्न के निम्नलिखित में कौन सा जैव तकनीक से संबंधित है? प्लास्टिड्स, प्लाज्मिड्स, उत्परिवर्तन और डी है हाइब्रिड विगोर। तो पूछा गया है कि प्रश्न की कौन सा जैव तकनीक से संबंधित है? जैव तकनीक, तो जैव तकनीक से जो संबंधित है वह प्लाज्मिड्स होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में डाउट होगा तो एक बार डाउट जरूर क्लियर कर लीजिएगा कमेंट के माध्यम से। और सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। तो इस प्रकार से हम लोग महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीदें के साथ। Thank you for watching.